In this video we will learn the naming of coordination compounds. तो देखो जितने भी टाइप के coordination compounds होते हैं जो आपके सिलेबस में हैं बोर्ड एग्जाम्स के और आपके नीट जेई के सिलेबस के अकॉर्डिंगली, तो वो मैंने सारे के सारे यहाँ पर एग्जाम्पल्स लिख दिए हैं। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे मैंने फर्स्ट जो एग्जाम्पल लिखी है, ये पूरा का पूरा जो मॉलिक्यूल है ये सारा का सारा स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है। अगर आप देखो इस कंपाउंड को तो ये पूरा इस ब्रैकेट के अंदर है, ठीक है, न्यूट्रल मॉलिक्यूल है ये। अब सेकंड अगर आप देखोगे इसे, इसमें देखो जो फर्स्ट पार्ट है वो तो स्क्वायर ब्रैकेट में है एंड सेकंड पार्ट जो है वो ब्रैकेट के बाहर है। तो फर्स्ट पार्ट जो है ब्रोमीन हमें पता है नेगेटिव ही काउंटर आयन होता है, ये पॉजिटिव पार्ट है and this one is negative. Here potassium जो है ये पॉजिटिव पार्ट पहले लिखा एंड जो नेगेटिव पार्ट है स्क्वायर ब्रैकेट में है। अब फोर्थ एग्जाम्पल देखो, दोनों ही जो positive part and negative part दोनों ही स्क्वायर ब्रैकेट में है। एंड लास्ट वन देखो, ये वाला जो मॉलिक्यूल है ये सारा का सारा एक ब्रिजिंग मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो ब्रिजिंग मॉलिक्यूल बोलो आप इसको, coordination compounds की बात हो रही है, कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। तो स्टार्टिंग फ्रॉम our first, इससे नेमिंग शुरू करेंगे कि किस तरह से नेमिंग करते हैं। तो फर्स्ट को देख लो यहाँ पे, अब मेरे पास दो टाइप के Ligands लगे हुए हैं यहाँ पे। ये सेंट्रल एटम रहता है जो कोबाल्ट है, सेंट्रल एटम यानी कि सेंट्रल मेटल एटम जो भी है हमारा, एंड जो ये डोनेटिंग मॉलिक्यूल लगे हुए हैं यहाँ पे, इनको हम Ligands बोलते हैं, coordination chemistry की भाषा में आप यूं कह सकते हो, ठीक है। तो अब बेटा यहाँ पे जो तीन है, थ्री एन एच थ्री अमीन है एंड तीन ही क्लोरो हैं, तो अल्फाबेटिकली ही इसकी नेमिंग करते हैं Ligands की। पहले अमीन आएगा फिर क्लोरो आएगा। तो कितने अमीन है हमारे पास? तीन। तो तीन अमीन के लिए we will write tri amine. अब यहाँ पे जो अमीन होता है ना, इसके लिए डबल एम आई एन ई इस्तेमाल करते हैं, ट्राई अमीन, ट्राई क्लोरो, उसके बाद कोबाल्ट, ठीक है। अब इसकी जो एंडिंग है न्यूट्रल मॉलिक्यूल है तो कोई स्पेशल नहीं रहेगी, कोबाल्ट। एंड जो इस तरह से ब्रैकेट रहेगी इसमें हम क्या करेंगे, इसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो लिखेंगे। अब देखो ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना हमें क्लास इलेवन से आता है, तो इसे निकालने में कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए। अब क्या करते हैं, यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेते हैं। कोबाल्ट के लिए मैं लिखूंगी X plus three N H three zero plus three, chlorine की माइनस वन होती है, पूरा मॉलिक्यूल न्यूट्रल है, इक्वल्स टू जीरो। अब देखो x is equal to यहाँ पर आ गया प्लस थ्री, तो यहाँ पर मैं इस तरह से रोमन न्यूमेरल्स यूज करके थ्री लिख दूंगी। तो इसका नाम हो गया tri amine tri chloro cobalt three, ठीक है। बहुत सिंपल था फर्स्ट का नेम लिखना। अब सेकंड पे बात करते हैं, सेकंड स्लाइड में करती हूँ, यहाँ पे बहुत ज्यादा मैंने खिचड़ी पका दी, आप ऐसा नहीं करना, मुझे सेकंड स्लाइड से लिखना चाहिए था, बट चलो यहाँ पर फर्स्ट लिख दिया, कोई बात नहीं। नाउ सेकंड लिखते हैं। तो अब देखो सेकंड को मैं यहाँ पे दोबारा से रिपीट लिख देती हूँ, C O E N twice C L two square bracket में लास्ट में लिखा था बी आर। अब अगेन इसको भी नेम करने का वही तरीका है, ई एन जो है हमें पता है इथिलीन डाइअमीन है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो टू है, क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स जो है लिगेंड है, तो इसके लिए हम डाई ट्राई टेट्रा यूज करते हैं, हम बिस ट्रिस टेट्रा किस इस तरह से इस्तेमाल करते हैं। तो टू के लिए मैं लिखूंगी बिस, ठीक है। अब देखो ये इथिलीन डाइअमीन है, ई से शुरू होगा, एंड जो सेकंड लिगेंड है वो क्लोरो सी से शुरू होगा, ठीक है। तो यानी कि स्टार्टिंग जो होगी क्लोरो से होगी, तो दिस इज डाई क्लोरो, उसके बाद क्या करेंगे, बिस लिखेंगे बिना किसी गैप के, ब्रैकेट शुरू करेंगे, उसके बाद ई एन का फुल फॉर्म लिख देंगे इथिलीन डाई अमीन। अब यहां पर जो अमीन आएगा ना वो सिंगल एम वाला ही होगा। इसको क्लोज किया, उसके बाद जो है कोबाल्ट, एंड जो ब्रैकेट रहती है ना इसको छोड़ दो यहाँ पे लिख के, बाद में ऑक्सीडेशन नंबर लिख देंगे। और लास्ट में है हमारा ब्रोमीन, तो इसके लिए वी विल यूज ब्रोमाइड। अब क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेते हैं कोबाल्ट की। तो दिस इज एक्स प्लस जो ई एन है ये एक न्यूट्रल लिगेंड है, ब्रैकेट में जीरो, प्लस क्लोरीन का तो हमको पता है माइनस वन, प्लस जो है ब्रोमीन, एक ब्रोमीन है इसका भी माइनस वन रहता है, इक्वल्स टू जीरो। तो अब निकाल लो इसे, एक्स ये जीरो हो गया, minus two minus one equals to zero, तो x is equal to plus three. तो मैं क्या कर सकती हूँ, लास्ट में जाके यहाँ पर इस तरह से रोमन न्यूमेरल में इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट को लिख दिया। बहुत सिंपल था। Now coming to our third example जो मैंने लिखा था। अब पॉजिटिव पार्ट जो बाहर है एंड जो नेगेटिव पार्ट है वो ब्रैकेट में चला गया। अब देखो इसका नाम कैसे लिखेंगे, जो के फोर है पोटेशियम, सिंपल, पॉजिटिव के लिए कोई स्पेशल एंडिंग नहीं रहती है, इस तरह से अगर आता है हमारे पास तो इसको लिखेंगे पोटेशियम। उसके बाद जो ये पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स है विदाउट एनी गैप लिखा जाएगा। तो चार के लिए टेट्रा सियानो। अब देखो क्योंकि ये वाला पोर्शन जो है नेगेटिव है, नेगेटिव पार्ट है, तो निकल जो है लास्ट में इस तरह यहाँ लिख देती हूँ टेट्रा सियानो। अब निकलेट एट लगाएंगे पीछे, एट लगाएंगे क्यों, क्योंकि एक ये नेगेटिव पार्ट है, नेगेटिव पार्ट को लिख रहे हैं, एंड ये ब्रैकेट लगा दी, यहाँ पे हम इसका ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे। अब देखो यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट को कैलकुलेट कर लेते हैं, किस तरह से करेंगे। फोर पोटेशियम का प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट होता है हमको पता है, निकल के लिए एक्स इस्तेमाल किया, सियानो फोर एंड इसका माइनस वन रहता है, इक्वल्स टू जीरो। तो एक्स क्या हो गया, प्लस फोर माइनस फोर, तो x is equal to zero, तो यहाँ पे राइट डाउन जीरो, तो ये हमने नाम लिख दिया, ठीक है बेटा।
अब देखो, मतलब मैंने पाँच एग्जाम्पल लिए थे, पाँच में से तीन लिख दिए and I don't think so अभी तक आपको कोई प्रॉब्लम हुई होगी। Now coming to our next example, that is P H P T N H three four एक bracket and then P T C L four second bracket, ठीक है। अब देखो बेटा, इसका नाम लिखते हैं। अब क्या है यहाँ पे, चार एंड अमीन, टेट्रा अमीन। फिर उसके बाद है ये वाला जो फर्स्ट हाफ है ना, ये कैटायन की है। हमेशा से आप देखो जितने भी एग्जाम्पल किए, जो फर्स्ट लिखा जाता है वो कैटायन ही लिखा जाता है एंड सेकंड पार्ट जो होता है Anion का होता है। तो टेट्रा अमीन, क्योंकि ये पॉजिटिव पार्ट है, कैटायनिक पोर्शन है, तो यहाँ पे प्लेटिनम directly लिखा जाएगा, मतलब कोई एट या स्पेशल एंडिंग नहीं होगी। टेट्रा अमीन प्लेटिनम, अब ब्रैकेट लगा दो, ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेंगे फिर हम इसकी। नेक्स्ट का नाम लिखेंगे पहले, टेट्रा क्लोरो प्लेटिनेट। अब इसको प्लेटिनेट क्यों लिखा, क्योंकि जो ये वाला कॉम्प्लेक्स है ये एनायनिक कॉम्प्लेक्स है, ठीक है बेटा। अब क्या करते हैं, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं। निकाल लो, प्लेटिनम के लिए एक्स इस्तेमाल किया, जो अमीन है एक न्यूट्रल लिगेंड है, four into zero plus again platinum के लिए एक्स यूज किया and then four and chlorine की oxidation state minus one equals to zero. अब देखो X and X two X, here zero and here minus four equals to zero, X is equal to two. तो हुआ क्या, सिंपल कॉम्प्लेक्स ही था ये वाला, तो यहाँ पे प्लेटिनम की ऑक्सीडेशन स्टेट टू आ गई। तो अब यहाँ पर जाओ और रोमन न्यूमेरल में इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट को लिख दो, इससे आपका नाम कंप्लीट हो गया। Now coming to our last example, जो ब्रिजिंग कंपाउंड था उसका एग्जाम्पल लिख लेते हैं। अब इस ब्रिजिंग मॉलिक्यूल का नाम लिखते हैं, बहुत आसान है, कुछ भी नहीं करना इसको, जैसे सीक्वेंस वाइज पहले लिखते थे वैसे ही लिखेंगे। तो चार बार वाटर मॉलिक्यूल है जिसके लिए लिखेंगे टेट्रा एक्वा, फिर लिखेंगे एफ ई के लिए आयरन, ब्रैकेट्स लगा देंगे ऑक्सीडेशन स्टेट के लिए, फिर कैलकुलेट कर लेंगे। अब ये है नाइट्राइटो एंड ये है आइसोथायोसाइनेटो, तो अब आइसोथायोसाइनेटो पहले आया और ब्रिज में है, तो इसके लिए म्यू यूज करेंगे इस तरह से एंड लिखेंगे आइसोथायोसाइनेटो, ये पूरा नहीं आ रहा यहाँ पे, थायोसायानेटो। उसके बाद फिर से म्यू यूज करेंगे क्योंकि सेकंड ब्रिज में जो ये वाला ग्रुप है इसको भी लिखना है, म्यू, फिर लिखेंगे नाइट्राइटो, उसके बाद फिर इस तरह से हैश लगाएँगे और लिखेंगे टेट्रा एक्वा अगेन उसके बाद ये अगेन एक ही उसमें है, पॉजिटिव है तो आयरन ही यूज होगा, एंड फिर ब्रैकेट लगा के इसे छोड़ दो। उसके बाद ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेंगे एंड बाहर जो है एन ओ थ्री यानी कि नाइट्रेट लिखा हुआ है, ठीक है बेटा। अब देखो ये नाम लिखा गया tetra aqua iron mu isothiocyanato mu nitrito tetra aqua iron nitrate. अब क्या काम रह गया हमें, अब एक ही काम बचता है कि हम ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेते हैं, कोई मुश्किल नहीं। ऑक्सीडेशन एक्वा की जीरो फोर इंटू जीरो और उसके बाद लिखेंगे एक्स आयरन के लिए प्लस जो नाइट्राइटो है एंड एन सी एस दोनों आइसोथायोसाइनेटो दोनों की ही माइनस वन होती है, तो minus one plus minus one again, उसके बाद एफ ई है तो अगेन एक्स लिखेंगे, वाटर अगेन फोर जीरो ये हो गया, प्लस जो नाइट्रेट है हमारे पास इसका हमें पता है माइनस वन होता है, तो two into minus one equals to zero. अब सभी को कैलकुलेट कर लो, यहाँ पे ये भी, यहाँ पर ये देखो ये ज़ीरो हो गया, फिर उसके बाद ये भी ज़ीरो है, टू एक्स है, यहाँ लिख देती हूँ टू एक्स है, फिर ये माइनस टू है एंड फिर माइनस टू है, equals to zero, two x minus four आ गया ये, ठीक है। लिखने को जगह नहीं है, ऐसे ही लिख रही हूँ डिफरेंट पेन से ताकि पता चलता रहे। Two x minus four is equal to zero and जो एक्स की वैल्यू आ गई वो है टू, तो यहाँ पर जाकर फिल कर दो इसकी oxidation state, here two and here two, हो गया काम खत्म। सारे टाइप के हमारे पास coordination compounds थे, उनका nomenclature हमने कर लिया जितने भी टाइप थे, ठीक है बेटा। अब जो ये मैं लिख रही हूँ यहाँ पर कि वाटर के लिए एक्वा है, ओ एन ओ जो है, नाइट्राइटो है, ये आपको याद करना पड़ेगा। अगर याद करने में थोड़ी सी मुश्किल है तो प्रैक्टिस करो, डेली देखो, जल्दी हो जाएगा। मैं ये कर सकती हूँ आपके लिए कि इनकी जो टेबल है मैं बोलूँगी प्रदीप की बुक से या मॉडर्न की बुक से, जहाँ पे भी आपको मिलता है उसमें से देखो, उसमें आपको Ligands की टाइप जैसे यूनिडेंटेट, बाइडेंटेट, पॉलीडेंटेट, ठीक है, वो भी पता चल जाता है, एंड इनके जो चार्जेस हैं वो भी पता चल जाते हैं, क्योंकि आपको बेसिकली ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है तो चार्जेस का भी पता होना ज़रूरी है। मैं क्या करती हूँ इस वीडियो में आपको उसके पिक्स भी लगा दूंगी ताकि आपको कहीं और से जाके देखना ना पड़े, ठीक है। कुछ होमवर्क के लिए क्वेश्चंस देना चाहती हूँ तो यहाँ पे लिख देती हूँ वो भी।
बस ये तीन जो है मैंने coordination compounds लिख दिए, इनके नेम मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना कि क्या है, मैं आपको करेक्ट करूंगी। मैं आपको बस इनके फेमस नेम बता देती हूँ। ये जो फर्स्ट मैंने लिखा है इसको नेसलर्स रिएजेंट भी बोलते हैं, ठीक है। एक ये है फेमस, और ये तो आपको थर्ड वन तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड सबको पता है, ठीक।